अमित शाह के चक्रव्यूह में फंसी BSP, BSP के विधायक BJP के साथ, मायावती का छलका दर्द, पांच बार के BSP विधायक ने छोड़ी पार्टी। नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh की स्पेशल स्टोरी। LOK SABHA चुनाव के मद्देनजर BJP को छोड़ दिया जाए तो सभी विपक्षी पार्टियां लगातार टूटती नजर आ रही है। Samajwadi Party हो या Congress, इनमें फूट पड़ चुकी है। अब ऐसी एक खबर सामने आ रही है BSP से। बताया जा रहा है कि LOK SABHA चुनाव से पहले मायावती को बड़ा झटका लग सकता है। BSP के 10 सांसद मायावती का साथ छोड़ सकते हैं। LOKSABHA चुनाव से ठीक पहले देश के सबसे बड़े सियासी सूबे उत्तर प्रदेश में मायावती को बैकफुट पर जाना पड़ सकता है। बता दें कि पिछली बार 2019 में हुए LOKSABHA चुनाव में BSP के सिंबल पर जीतने वाले 10 सांसद मायावती का साथ छोड़ने की तैयारी में हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक BSP के सभी सांसद दूसरे दलों का दामन थाम सकते हैं। LOKSABHA चुनाव से ठीक पहले BSP के भीतर यह सबसे बड़ी टूट मानी जा रही है। प्राप्त जानकारी के अनुसार BSP के सभी सांसदों पर BJP, सपा और Congress की नजरें टिकी है। बताया जा रहा है कि मायावती की पार्टी के 4 सांसद BJP, 3 Samajwadi Party और 3 Congress के संपर्क में हैं। मायावती का रुख भांपते हुए सांसदों में हलचल तेज है और ये संख्या बढ़ भी सकती है। इन सभी 10 सांसदों की बात करें तो जौनपुर से श्याम सिंह यादव, लालगंज सीट से संगीता आजाद, अंबेडकर नगर से रितेश पांडे, श्रावस्ती से राम शिरोमणि, बिजनौर से मलुक नागर, अमरोहा से कुंवर दानिश अली, सहारनपुर से हाजी फजलूर रहमान, नगीना से गिरीश चंद्र जाटव, घोसी से अतुल कुमार राय और गाजीपुर से अफजाल अंसारी आदि BSP छोड़ने का मन बना चुके हैं। अफजाल अंसारी पहले ही BSP का साथ छोड़कर Samajwadi Party की सदस्यता ग्रहण कर चुके हैं। इसके बाद सपा ने अफजाल अंसारी को गाजीपुर संसदीय सीट से अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया है। अफजाल अंसारी की बात करें तो अंसारी 5 बार विधायक और 2 बार सांसद रह चुके हैं। अंसारी 1985 में मोहम्मदाबाद से पहली बार भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से विधायक बने थे। उसके बाद वर्ष 1996 तक लगातार 5 बार विधायक रहे। हालांकि वर्ष 2002 के विधानसभा चुनाव में अफजाल अंसारी को हार मिली। फिर 2004 के LOKSABHA चुनाव में Samajwadi Party ने गाजीपुर संसदीय सीट से टिकट दे दी। इस चुनाव में अफजाल अंसारी ने भाजपा के खिलाफ जीत दर्ज की थी। इसके बाद अफजाल 2009 और 2014 में चुनाव लड़े, लेकिन हार गए। 2019 में भाजपा के सांसद मनोज सिन्हा को हराकर एक बार फिर वो LOK SABHA पहुंचे। इस दौरान अफजाल का नाम विवादों से भी जुड़ा रहा। 29 नवंबर 2005 को BJP विधायक कृष्णानंद राय की हत्या मामले में मुख्तार अंसारी के साथ अफजाल अंसारी को आरोपी बनाया गया। अफजाल अंसारी ने इस मामले में कोर्ट में समर्पण कर दिया। लगभग 2 वर्ष जेल में रहने के बाद जमानत पर बाहर आए।
बसपा सांसद के रूप में वह LOK SABHA पहुंचे, लेकिन दुर्भाग्य ने उनका पीछा नहीं छोड़ा। संसदीय कार्यकाल के अंतिम वर्ष में उन्हें गैंगस्टर के मुकदमे में 29 अप्रैल को एमपी एमएलए कोर्ट ने गैंगस्टर एक्ट के तहत मुख्तार अंसारी और अफजाल अंसारी को सजा सुनाई, जिसके बाद अफजाल अंसारी जिला कारागार में भेज दिए गए। हाईकोर्ट से जमानत मंजूर हो गई थी। इसके बाद वह 27 जून को बाहर आए और फिर सुप्रीम कोर्ट की शरण में चले गए, जहां से उनकी LOKSABHA की सदस्यता बहाल कर दी गई। अफजाल अंसारी का राजनीतिक ग्राफ देखें तो BSP के नजरिए से अंसारी एक अहम चेहरा है। ऐसे में BSP छोड़कर सपा में जाना MAYAVATI के लिए एक बड़ा झटका है। BSP के मौजूदा आंकड़ों की बात करें तो हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव में BSP को छत्तीसगढ़ में दो दशमलव जीरो नौ फीसदी, राजस्थान में एक दशमलव आठ दो फीसदी, मध्य प्रदेश में तीन दशमलव चार फीसदी और तेलंगाना में एक दशमलव तीन आठ फीसदी वोट मिले। एमपी की बात करें तो इस बार MAYAVATI मध्य प्रदेश में एक भी सीट नहीं जीत पाई, जबकि 2018 में BSP ने दो सीट जीती थी। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में हुए विधानसभा चुनावों में BSP को झटका लगा है, लेकिन पार्टी सपा और दूसरे क्षेत्रीय दलों से बेहतर नतीजे देने में कामयाब रही है। चार राज्यों के नतीजे के बाद BSP प्रमुख MAYAVATI ने कहा था कि इस चुनाव के नतीजे हैरान करने वाले रहे हैं। हालांकि इन नतीजों ने उनकी पार्टी में नई जान आई है। बेशक यूपी के बाहर सीटों के लिहाज से BSP और सिमटती जा रही है, उनकी उम्मीदों को झटका लगा हो, लेकिन BSP ने एक बार फिर यह दिखाया है कि इन हिंदी पट्टी में BJP और Congress के बाद अगर कोई पार्टी अपना वोट बैंक रखती है तो वह बहुजन समाज पार्टी है। बता दें कि MAYAVATI ने मध्य प्रदेश में 178 और छत्तीसगढ़ में तिरपन उम्मीदवार उतारे थे। उन्होंने यहां आठ रैलियां की थी और उन्हें जीत की पूरी उम्मीद थी, लेकिन उनकी पार्टी को एक भी सीट पर जीत नहीं मिली। लेकिन पार्टी ने Congress का खेल जरूर बिगाड़ा है। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में MAYAVATI ने गोंडवाना गणतंत्र पार्टी से समझौता किया था, लेकिन दोनों ही पार्टियों को कोई सीट नहीं मिली। यह एक तरीके का दलित और आदिवासी गठबंधन था। हिंदी बेल्ट में यह MAYAVATI के लिए एक झटके के समान है। चुनाव के नतीजे ने MAYAVATI को निराश जरूर किया, लेकिन नतीजे के भीतर एक सबक भी छिपा है कि MAYAVATI कुछ हद तक अपने वोटों को बचाने में कामयाब रही है। इन चार राज्यों में BSP के वोट बैंक पर अब नजर इंडिया गठबंधन की जरूर होगी, क्योंकि BSP इकलौती ऐसी पार्टी है जो तीनों राज्यों में कम से कम दर्जन भर सीटों पर बहुत अच्छा चुनाव लड़ती नजर आई। शायद इसीलिए Congress BSP को इंडिया गठबंधन का हिस्सा बनाने का पूरा प्रयास कर रही है। हालांकि MAYAVATI ने स्पष्ट किया है कि वह LOKSABHA चुनाव अकेले लड़ेगी, लेकिन Congress और दूसरी अन्य पार्टियां लगातार झूठी अफवाह फैलाने का काम कर रही है और यह साबित करने में लगी है कि BSP इंडिया गठबंधन के साथ है। MAYAVATI कहती हैं कि Congress द्वारा फैलाई गई अफवाह साफ तौर पर दर्शाती है कि BSP के बिना उनका कुछ नहीं हो सकता। MAYAVATI ने आगे कहा कि आने वाले LOK SABHA चुनाव में वह किसी भी पार्टी के साथ गठबंधन नहीं करेगी, लेकिन इस स्पष्ट घोषणा के बावजूद Congress और दूसरी पार्टियां BSP को गठबंधन से जोड़ने में लगी हुई है। BSP सुप्रीमो ने आगे कहा कि BSP गरीबों, शोषितों एवं पिछड़ों की पार्टी है। BSP देश भर में अपने लोगों के तन मन धन के बलबूते अकेले LOK SABHA का चुनाव लड़ेगी। माना जा रहा है कि MAYAVATI के निर्णय से विपक्षी गठबंधन का खेल बदल सकता है। देश में सबसे अधिक LOK SABHA सीटों वाले राज्य यूपी की 80 सीटों पर वन टू वन मुकाबला नहीं होगा। सभी सीटों पर त्रिकोणीय टक्कर होने के आसार है। आंकड़े बताते हैं कि त्रिकोणीय मुकाबला विपक्ष के लिए बहुत चौंकाने वाला होगा। हाल ही में इससे पहले भी BSP प्रमुख MAYAVATI ने अपने जन्मदिन पर दो बड़े ऐलान किए थे। पहला ऐलान ये था कि 2024 का चुनाव वह अकेले अपने दम पर लड़ेगी, जिसको MAYAVATI ने एक बार फिर से दोहराया है। दूसरा ऐलान ये था कि चुनाव के बाद की संभावनाओं को देखते हुए BSP गठबंधन में शामिल होने पर फैसला करेगी। मतलब ये कि इंडिया गठबंधन में शामिल होने की चर्चाओं पर खुद MAYAVATI ने विराम लगा दिया है। अब MAYAVATI के अकेले चुनाव लड़ने के फैसले के बाद 2024 चुनाव को लेकर कई तरह की थ्योरीज पर चर्चा शुरू हो चुकी है। तमाम नेता बयानबाजी कर रहे हैं और एनडीए से मुकाबला करने के लिए एकजुट हो रहे हैं, लेकिन MAYAVATI अब बैकफुट पर नजर आ रही हैं। 10 सांसदों का एक साथ पार्टी छोड़कर जाने की खबरों ने BSP में खलबली मचा दी है। बता दें कि यह पहला चुनाव था जब MAYAVATI ने अपने भतीजे आकाश आनंद को पार्टी का नेशनल कोऑर्डिनेटर बनाकर इन राज्यों की कमान दी थी, लेकिन अपने पहले इम्तिहान में आकाश आनंद को झटका लगा। उन्हें न सिर्फ राजस्थान और मध्य प्रदेश में सीटों का नुकसान हुआ, बल्कि वोट प्रतिशत भी गिरा। अगर Congress और दूसरे क्षेत्रीय दलों से वोटों और सीटों की गिरावट की तुलना करें तो BSP का प्रदर्शन फिर भी बेहतर रहा। अगर इन राज्यों में बसपा का प्रदर्शन अच्छा होता तो आकाश आनंद को इसका क्रेडिट मिलता और यह भी दिखता कि अब विरासत धीरे-धीरे उनके भतीजे तक जा रही है, लेकिन आकाश आनंद को अभी और इंतजार करना पड़ सकता है। BSP के अलावा दूसरी क्षेत्रीय पार्टियां जैसे सपा, आरएलडी और चंद्रशेखर रावण की पार्टी को देखें तो दूर-दूर तक इन पार्टियों का वोट प्रतिशत नहीं दिखाई देता। Samajwadi Party को अब तक का सबसे कम वोट प्रतिशत मध्य प्रदेश में मिला है। बहरहाल सभी पार्टियां अब आत्ममंथन में जुट रही हैं और सब एक साथ आने का प्रयास कर रही है, लेकिन ये संभव होता नहीं दिख रहा है। यूपी की बात करें तो यूपी में अभी भी BSP के पास 12% वोट है। उनकी ताकत का पता 2024 चुनाव के बाद ही लग पाएगा। चुनाव के बाद ही चुनाव के बाद ही पता चलेगा कि उनके कोर वोटर किस हद तक उनके साथ खड़े हैं। बता दें कि अभी भी दलित वोटरों का एक बड़ा हिस्सा उनका समर्थन करता है, लेकिन इसके लिए पार्टी को एकजुटता की जरूरत है। BSP को याद रखना चाहिए कि उनका मुकाबला BJP से है, जिनको हराना फिलहाल लोहे के चने चबाने के बराबर है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देख रहे थे Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।